हाय एवरीवन, आप लोग कैसे ही होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, प्रोपर्टी बेचने के बाद इस तरीके से पैसा लिया तो रोना पड़ेगा। जी हाँ, अगर आप जमीन या कोई बड़ा प्रोपर्टी को सेल या बिक्री करते हैं तो प्रोपर्टी बेचने के बाद इस तरीके से पैसा लिया तो आपको पक्का रोना पड़ेगा। तो पूरी जानकारी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना, ताकि जो भी ऐसे लेटेस्ट अपडेट हो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। क्योंकि आज का जो वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आप जमीन की खरीद बिक्री करते हैं तो ये वीडियो जो है खास आपके लिए। तो वीडियो को बिना देर के शुरू करते हैं। तो दोस्तों, किसी भी प्रॉपर्टी को बेचने के बाद खरीदार अगर आपको चेक से पैसा देना चाहता है तो आप उसको स्पष्ट रूप से मना कर दे। लेकिन ऐसे कंडीशन में खरीदार आपको ये कहेगा कि आपको चेक से पेमेंट लेने में क्या दिक्कत है, अगर आप चेक से पेमेंट लेंगे और मेरा दिया गया पैसा नहीं मिलेगा तो ऑटो नहीं मिलेगा तो मैं बता दूं आपको registry ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। तो यहां पर तो बात गलत है, क्योंकि कोई भी registry ऑटोमेटिकली नहीं होता है कैंसिल, उसका एक लंबा प्रोसीजर होता है। हजारों ऐसे registry जो है आपको टेक्निकल चेक बाउंस होने के कारण जो है पेंडिंग है और आपको छः छः महीने साल साल भर उस पर कोई फैसला नहीं होता है। तो आप प्रोपर्टी बेचने के बाद सर दर्द नहीं लेना चाहते हैं, हमें कोई कोर्ट कचहरी का चक्कर नहीं काटने चाहते हैं, तो आप हमारी जो है प्रोपर्टी बेचकर पैसा प्राप्त करने, इसलिए किसी भी झंझट से बचने के लिए आप सेफ तरीके से पैसे का लेन देन करें और सेफ तरीके से प्राप्त करें, ट्रांजैक्शंस करें, क्योंकि आप एक बार अगर भूल कर देंगे तो आपको पूरी जिंदगी भर उस प्रॉपर्टी को पैसा निकालने में जूझना पड़ेगा। तो ये जानकारी कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद।